इंडिया गठबंधन के Coordination committee की पहली बैठक, इस बैठक में तय होगा कि कौन किस सीट पर चुनाव लड़ेगा, किस राजनीतिक दल को कितना हिस्सेदारी मिलेगी। Coordination committee की बैठक के लिए Coordination committee में शामिल तमाम नेताओं को दिल्ली बुलाया गया, लेकिन Coordination committee में इंडिया गठबंधन के इस Coordination committee में शुरुआत की पहली ही बैठक में अनबन की खबरें दिख रही है। दरअसल बिहार से दो लोगों को प्रमुखता से जगह दी गई, एक राजद से तेजस्वी यादव तो जनता दल यूनाइटेड से राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh को। तेजस्वी दिल्ली रवाना हो गए, लेकिन Lalan Singh इस बैठक में नहीं जा रहे हैं। अब तक जो जानकारी है उसके मुताबिक यह है कि Lalan Singh Coordination committee की बैठक में नहीं शामिल होंगे। क्यों नहीं शामिल होंगे, यह बड़ा सवाल है। इंडिया गठबंधन के भविष्य के लिए भी यह बड़ा सवाल है, Nitish Kumar के फ्यूचर के सियासत के लिए भी बड़ा सवाल है। समझेंगे, हमारे सहयोगी आर्यन हमारे साथ है, आर्यन से जुड़ेंगे और समझेंगे कि आखिर Lalan Singh का इस बैठक में नहीं जाना कारण क्या हो सकता है। आर्यन।
देखिए, निश्चित तौर पर बड़ी खबर है क्योंकि Coordination committee में Lalan Singh को जगह दी गई थी और जब ये इंडिया गठबंधन बन रहा था उस दौरान चर्चा तेज थी कि nitishkumar Coordination committee के सबसे बड़े चेहरे होंगे, लेकिन उनको जगह नहीं दी गई। और जितने बड़े दल हैं, जितना बड़ा देश भारत है, इसको ध्यान में रखते हुए कई सदस्यों को इस Coordination committee में जगह दी गई। जितने भी राजनीतिक दल हैं, सोलह सोलह राजनीतिक दल से किसी न किसी चेहरे को ये जिम्मेदारी दी गई। लेकिन अब जब पहली बैठक इसकी कल शरद पवार के दिल्ली आवास में होनी है, उससे पहले कहा जा रहा है कि एक जो झटका है वो इंडिया गठबंधन के लिए है, क्योंकि मुख्यमंत्री nitishkumar जिस मुहिम को धार देने के लिए निकले, भारतीय जनता पार्टी को शिकस्त देने की बात हो रही थी, उसी पार्टी के अगर बड़े चेहरे जिन्हें बड़ी जिम्मेदारी दी गई वो नहीं जा रहे हैं Lalan Singh, तो सवाल कई है। सवाल में पहला यह कि क्या Lalan Singh nitishkumar से खफा हैं, क्या Lalan Singh महागठबंधन से खफा हैं, क्या Lalan Singh समझ रहे हैं कि जो फॉर्मेशन तैयार हो रहा है इसमें कहीं से भी राय मशवरा ठीक से नहीं होगा, सीट शेयरिंग पर जो चर्चा होनी है वो कहीं से फिट नहीं बैठेगी, क्योंकि जितना बड़ा ये स्वरूप है, इस स्वरूप में हर दल अपना वजूद अपने राज्यों में रखता है। ऐसे में सीट शेयरिंग का फॉर्मूला क्या होगा? Lalan Singh के बारे में पार्टी के नेता और कार्यकर्ता कह रहे हैं कि उनकी तबीयत खराब है, लेकिन जिस तरीके से नालंदा में 10 तारीख को Lalan Singh ने धारदार तरीके से भाषण दिया, मुख्यमंत्री nitishkumar को लेकर बड़ी बात कही और कहा कि जो विकास nitishkumar ने बिहार में किया, बतौर केंद्रीय मंत्री कृषि विभाग में रहते किया, रेल में रहते किया, ऐसे में अब वो खड़े हैं देश का अगुवाई करने के लिए, प्रधानमंत्री बनने के लिए। लेकिन अगले ही दिन जब जनता दल यूनाइटेड की एक बैठक मुख्यमंत्री Nitish Kumar के आवास में होती है तो Lalan Singh नदारत रहते हैं और चर्चा वहीं से शुरू हुई कि आखिर क्या बात है, जब इतने बड़े पैमाने राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, संगठन का काम Lalan Singh देख रहे हैं और जब संगठन का बैठक हो रहा है तो वो नहीं है। और अब जब Coordination committee में जाना है तो निश्चित तौर पर Lalan Singh समझते हैं कि किस फॉर्मूले पर बात किया जाए और यही कारण है कि कहीं ना कहीं उन्होंने भी दूरी बना ली है।
आर्यन, अगर Lalan Singh इस बैठक में नहीं जा रहे हैं तो सवाल यह है कि Lalan Singh का नहीं जाना, इंडिया गठबंधन के अगुआ जनता दल यूनाइटेड और राष्ट्रीय जनता दल है, अगर इन दोनों दलों के नेताओं के बीच आपसी सहमति नहीं बन पाई है तभी तो कि अगर पटना में Lalan Singh और तेजस्वी यादव के बीच सहमति नहीं बन पाई तो दिल्ली में नहीं बन पाएगी, तो वहां विवाद करके देश भर के सामने भद पिटवाने से अच्छा होता कि यही तालमेल की बात हो जाती। शायद Lalan Singh जो बिहार की पार्टी है Jdu और बिहार में राजद और दूसरे अन्य दल हैं, उनके साथ तालमेल नहीं बैठा पा रहे हैं।
देखिए, निश्चित तौर पर सबसे पहले बिहार की बात कर ले, बिहार के कई महागठबंधन के नेताओं का मानना है कि जनता दल यूनाइटेड का जो सीट है बिहार में 16 सांसद हैं और देखिए जब से ये मुहिम शुरू हुआ है Nitish Kumar ने अपने सांसदों से बात नहीं की है। 16 सीट पर तो
इसके पहले तो Nitish Kumar ने सांसदों की बैठक बुलाई थी।
देखिए बैठक बुलाई, लेकिन जब स्वरूप तैयार हुआ एनडीए गठबंधन का तो कोई बैठक नहीं किया गया है। अगर 16 सीट पर दावा जनता दल यूनाइटेड ठोकती है तो 24 सीट बचते हैं और पहले ही सीपीआई ने, सीपी माले ने ये दावा कर दिया कि उन्हें 5 सीट चाहिए, कांग्रेस ने दावा कर दिया कि हमें 10 सीट चाहिए। सीपीआई की बात करें तो उनके जो राष्ट्रीय सचिव हैं अतुल प्रसाद, उन्होंने भी दावा कर दिया है कि हमें 5 सीट चाहिए। तो ये आंकड़ा 20 का होता है, तो क्या राष्ट्रीय जनता दल 4 पर लड़ेगी? तो ये सवाल है। और सांसदों से जनता दल यूनाइटेड का बात न करना, क्या नाराज़गी रहेगी अगर किसी भी सांसद का सीट कट कटता है तो निश्चित तौर पर। और देखिए जब से ये Coordination committee बनी या इस Coordination committee से पहले जब महागठबंधन बना तो तेजस्वी यादव से भी कोई राय मशवरा से टिकट बंटवारे को लेकर नहीं किया गया है। और यही कारण है कि Lalan Singh समझते हैं कि अगर दिल्ली जाते हैं, Coordination committee में वो बड़ा चेहरा है, उस पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं जिसके जिसके पार्टी के नेता के बारे में कहा जा रहा है कि पीएम उम्मीदवार हो सकते हैं। तो सवाल कई, और इन सवाल के बीच अब जब बैठक होनी है, Lalan Singh नहीं जा रहे हैं तो निश्चित तौर पर जवाब तो देना होगा। जवाब कौन देगा? क्योंकि तेजस्वी यादव जा रहे हैं, लेकिन एक ऐसे चेहरे को जनता दल यूनाइटेड भेज रही है जो बिहार में भी संगठन का काम नहीं देखते, संजय झा। तो संजय झा क्या बात करेंगे, किस तरीके से लोगों को समझाएंगे, कितनी सीट तय की गई है, तो ये सवाल है।
सीधे तौर पर Jdu के अंदर जो स्थिति है फिलहाल बहुत स्पष्ट नहीं है लोकसभा चुनाव को लेकर। आर्यन के पास एक और सवाल और लेंगे आर्यन से कि क्या लगता है आर्यन कि Nitish Kumar जो दो दिनों तक बैठक करके मंथन कर रहे थे, कहा यह जा रहा था कि Coordination committee के बैठक से ठीक पहले आरजेडी ने अपनी बैठक की, तेजस्वी यादव ने बैठक की, कांग्रेस ने बैठक की, वामदल के जो बैठक है वो चल रही है, तो ये धरातल पर होमवर्क करते हुए दिख रहे थे। Nitish Kumar ने भी बैठक बुलाई, तो क्या Nitish Kumar होमवर्क करके Lalan Singh को नहीं इतला कर पाए, या Nitish Kumar ने जो होमवर्क किया है उसमें Lalan Singh राजी नहीं है?
देखिए, सवाल कई है, क्योंकि देखिए बैठक के दिन भी Lalan Singh नहीं जाते हैं, हो सकता है तबीयत खराब हो, लेकिन क्या वाकई में Nitish Kumar अपना मैसेज नहीं डिलीवर कर पाए इस बैठक के बाद कि पार्टी के नेताओं का क्या है? और जो विश्वस्त सूत्र बता रहे हैं उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि इस बैठक में मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने यह स्पष्ट किया है कि आप लोग चुनाव की तैयारी करें, राजनीति हम देख लेंगे। तो राजनीति कैसे देखेंगे? राष्ट्रीय अध्यक्ष तो Lalan Singh हैं और कहा जाता है कि पिछले कई वर्षों में कोई अगर व्यक्ति थिंक टैंक के तौर पर जनता दल यूनाइटेड के अंदर रहा है तो वो Lalan Singh हैं। आरसीपी सिंह भले ही संगठन का काम उन दिनों देखते हों, लेकिन उनको भी बाहर किया गया। और क्यों किया गया? क्योंकि बीच में Lalan Singh आए। बात कर उपेंद्र कुशवाहा की की जाए तो उनको भी बाहर क्यों किया गया? डिप्टी सीएम की चर्चा हुई, संगठन में काम नहीं हो रहा है चर्चा की गई, तो यस मैन तो Lalan Singh है। Lalan Singh तक मैसेज नहीं डिलीवर हो पाया, ये एक बड़ा सवाल हो सकता है। या फिर Lalan Singh समझते हैं कि मौजूदा परिस्थिति में जो स्वरूप महागठबंधन ले रहा है, ये इंडिया गठबंधन ले रहा है, इसमें जब सीटों पर चर्चा होगी तो फजीहत जो है सबसे ज़्यादा जनता दल यूनाइटेड की होगी। अगर 16 सीट से कम मिलते हैं तो पार्टी टूट के कगार पर खड़ी होगी, और अगर 16 सीट मिलता है तो बाकी दलों को कैसे एडजस्ट किया जाएगा, इस फॉर्मूले पर अब तक किसी ने भी बिहार के गठबंधन की बात कर ले, महागठबंधन की, तो किसी भी दलों ने कोई भी चर्चा नहीं की है।
बहुत बहुत धन्यवाद आर्यन। तो सबसे ज्यादा मुश्किल के हालात जनता दल यूनाइटेड में दिख रहे हैं। कोऑर्डिनेशन की पहली बैठक और इस बैठक में Lalan Singh का नहीं जाना कई सारे सवाल खड़ा करता है। सवाल यह भी है कि क्या दूसरे को खुश करने के लिए जनता दल यूनाइटेड अपनी पार्टी की सीटें कुर्बान करेगी, या Lalan Singh बराबर की हिस्सेदारी के साथ बिहार में चुनाव लड़कर देश में Nitish Kumar को प्रधानमंत्री बनाएंगे? कई सवाल हैं, सवालों के साथ हम छोड़े जाते हैं कि आखिर Lalan Singh इंडिया गठबंधन की पहली Coordination committee, ये उम्मीदों की बैठक है, क्योंकि Nitish Kumar कह चुके हैं कि इस महीने के लास्ट तक सब कुछ क्लियर हो जाना है। लास्ट तक सब कुछ क्लियर में Nitish Kumar भी कई सवाल छोड़ जाते हैं। वो कौन सा शब्द है जिसमें सब कुछ समाहित है?
धीरे धीरे से, धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, धीरे धीरे से दिल को चुराना। नमस्कार, मैं अनुराधा पौडवाल 26 नवंबर को पैनोरमा स्टार सीजन सिक्स के कार्यक्रम में पूर्णिया बिहार आ रही हूँ। मुझे पनोरमा ग्रुप के निर्देशक संजीव मिश्रा जी ने बुलाया है, तो हम सब मिलते हैं पनोरमा ई होम्स में शाम सात बजे। नमस्कार।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.